और मुखी का मैं जोड़ा लगाया था तो एक बार दोस्तों मैं शमशाद गढ़वा झारखंड से। दोस्तों देखिए अभी सभी कबूतर को मैं बाहर में खाना दे दिया हूँ और ये लोग देखिए बहुत ही मज़े के साथ इधर में दाना खा रहे हैं। और दोस्तों जैसे अभी मौसम जो है ये चेंज हो चुका है, अब ठंड मतलब बहुत थोड़ा बहुत मतलब ठंड है, ज़्यादा ठंड नहीं है। तो अभी इधर में सभी कबूतर को धूप निकल गया है और बाहर में खाने के लिए लोगों को खाना दिया हूँ। और देखिए सभी कबूतर बहुत ही अच्छे से दाना खा रहे हैं। और दोस्तों सभी कबूतर हेल्दी एक्टिव है, कोई भी कबूतर बीमार नहीं है और बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों जैसे अभी मौसम जो है ये चेंज हो चुका है, अभी जैसे धूप का मौसम होने हो गया है और इससे पहले ठंड का मौसम था। तो अभी देखिए सभी कबूतर दाना खा रहे हैं। ये लोग का थोड़ा क्वालिटी आप लोग भी देख लीजिए। और दोस्तों जैसे एक भाई पूछ रहे थे हमसे कि आप भाई कबूतर कैसे रखते हैं, तो दोस्तों देखिए जो भी कबूतर है सभी कबूतर को मैं एक ही में रखता हूँ। जैसे कम से कम दस वैरायटी के मतलब फैंसी कबूतर हैं हमारे पास, लेकिन सभी कबूतर को मैं एक ही में रखता हूँ, अलग अलग नहीं रखता हूँ। और ऐसे कबूतर को जोड़ा लगाना है, जैसे कोई कोई कबूतर के जोड़ा लगाना है लखा लखा का या मतलब कोई कबूतर का, तो फिर वो लोग को केज में अलग बंद करना पड़ता है और वो लोग भी दो से तीन दिन में जोड़ा लग जाते हैं। तो मैं ऐसे सभी कबूतर को एक ही में रखता हूँ। और ये लोग देखिए दाना बहुत ही अच्छे से खा रहे हैं। और दोस्तों जैसे हमारे पास जितने भी कबूतर अंडा दिए थे सभी कबूतर अंडा निकाल से बच्चा निकाल दिए हैं और कुछ कबूतर जो है अंडे पर हैं। और दोस्तों हमारे पास एक जैकोबिन है बहुत ही अच्छा क्वालिटी में, उसका मुखी के साथ में जोड़ा लगाया था तो उसका एक बच्चा आया है और ये बच्चा बहुत ही अच्छा है, तो वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। और सभी कबूतर अभी हेल्दी एक्टिव इधर बाहर में है और बाहर में जैसे धूप लगता है तो मैं ये लोग को खाने के लिए देता हूँ टाइम से ही, जैसे दस बजे के लगभग ये लोग को खाना देता हूँ और टाइम से ये लोग को खाना देता हूँ। तो जैसे आप देख रहे हैं कि ये लोग दाना पर पूरा ही टूट पड़े हैं और बहुत ही अच्छे से दाना खा रहे हैं, तो इसीलिए मैं ये लोग को टाइम से ही दाना देता हूँ और आप लोग भी टाइम से दाना और पानी ये लोग को दे। तो चलिए आपको मैं एक एक करके अंदर में दिखा देता हूँ कि कौन कौन सा कबूतर कहाँ पे बच्चा दिया है और कहाँ पे अंडा है, क्या है ब्रीडिंग प्रोग्रेस। चलिए आपको मैं एक एक करके दिखाता हूँ। दोस्तों देखिए इधर में जैकोबिन और मुखी का मैं जोड़ा लगाया था तो एक बच्चा आया था। तो अभी जैकोबिन जो है अपने बच्चों को फीड करा रही है, खाना खिला रही है। और इधर में मेल जो है ये वाला मुखी है और फीमेल है जैकोबिन। इसका बच्चा बहुत ही अच्छा है, अभी छोटा बच्चा है लेकिन बहुत ही अच्छा है। और देखते हैं कि इसका कैसा क्वालिटी में बच्चा आता है, इसलिए कि लोगों को पाँव में बाल नहीं है, केवल क्रस्टेड मुखी का है और उसका मतलब जैक पूरा है, तो बच्चा बहुत ही अच्छा आएगा। तो एक ही बच्चा इसके पास अभी है और ये लोग बच्चे को बहुत ही अच्छे से पाल भी रहे हैं अभी तक। और दोस्तों देखिए इधर में हमारे पास सिराजी का जो पेयर है ब्लैक और चॉकलेटी कलर, तो इसके पास एक ही अंडा है, एक ही अंडा ओवर में दिया है। तो ये दोनों मेल फीमेल इधर में है। और दोस्तों ये भी बहुत ही अच्छे से बच्चे को पालते हैं। इसका बच्चा जब था तो एक दोस्त को मैं दे दिया और दोबारा से ये लोग अंडा दे दिए हैं। और दोस्तों देखिए इधर में हमारे पास चाइनीज आउल जो है वो भी एक अंडा दे दिया है। और दोस्तों ये जब अंडा दे रहे हैं तो इसका अंडा में बच्चा नहीं बन रहा है, लेकिन अब की मतलब और में अंडा दिए हैं तो देखते हैं बच्चा बनता है अंडा में कि नहीं। और ये लोग भी बहुत ही अच्छे से बच्चे को पालते हैं। इससे पहले चाइनीस आउल हमारे पास बहुत ही ज़्यादा था, लेकिन अभी ये दोबारा से अंडा दे दिए हैं। और दोस्तों देखिए इधर में हमारे पास एक सबोज लखा है और ब्लैक लखा, दोनों का पेयर था। तो अभी देखिए ब्लैक लखा जो है वो अंडा पर बैठ गया है और ये दो अंडा दे दिया है और ये अंडा में बच्चा भी बन रहा है और ये लोग भी बच्चे को बहुत ही अच्छा से पालते हैं और इसका क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है। तो इधर में मैं डब्बा दिया हूँ, इसी में ये लोग अंडा दे दिए हैं। और दोस्तों देखिए इधर में हमारे पास ब्लैक मुखी जो है वो भी एक अंडा दे दिया है और अभी शायद मेल बैठा है। और ये भी बहुत ही जैसे अच्छे से बच्चे को पालते हैं और ये लोग भी जल्दी से अंडा दे देते हैं। तो इसका अंडा एक दो जगह मतलब मैं चेंज भी किया हूँ, लेकिन अभी ये लोग फिर से अंडा दे दिए हैं और बहुत ही अच्छा क्वालिटी इसका है। और दोस्तों देखिए इधर में चोटी पाम वाला जो पेयर है ये इधर में मेल फीमेल है और इसका बच्चा है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और ये लोग देखिए इधर में नेस्ट बना ली है, ये लोग दोबारा से अंडा देंगे। और इधर में देखिए ये लोग का दोनों बच्चा है और बच्चा भी बहुत ही अच्छा हेल्दी एक्टिव ये लोग का भी बच्चा होता है, कोई भी बीमार नहीं और बहुत ही अच्छे से बच्चे बड़े भी हो जाते हैं। एक पेयर हमारे पास इसका बच्चा और है जो बहुत ही बड़ा हो चुका है, तो मैं घर रखूँगा। और दोस्तों देखिए एक हमारे पास और कॉफ़ी कलर में सिराजी है, वो भी दोनों अंडा पर बैठ गई है अंडा दे करके। और इसका मेल जो है वो जंगली कलर में था, तो अभी मैं इसको ब्लैक मेल से लगा दिया हूँ जोड़ा और बहुत ही अच्छा ये भी बच्चे को अच्छे से पालते हैं। और दोस्तों देखिए इधर में हमारे पास रेड लखा जो है ये भी फीमेल चॉकलेटी कलर में है, तो फीमेल अंडा दे दी है और अभी मेल अंडे को सेक रहा है। और इसका एक बच्चा हमारे पास रेड में है और बहुत ही अच्छा क्वालिटी बच्चा का भी है और ये भी अंडे अंडा दे दिए हैं। और ये लोग अबर में देखते हैं बच्चा कैसा कलर में निकलता है। और दोस्तों आज का यही ब्रीडिंग प्रोग्रेस था, देखिए आप लोग शौक करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत दिन हो चुका था तो मैंने सोचा कि आप दोस्त को दिखा दे रहा हूँ कि हमारा लॉफ्ट का ब्रीडिंग प्रोग्रेस क्या है। तो आप देखिए शौक करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपने बर्ड्स को ख्याल रखें, अच्छा से अच्छा दाना दें, अच्छा से अच्छा खाना दें और पानी अच्छा से दें और ख्याल रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में।